हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं कृष्णा कारदाते और आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel invest for tomorrow में। इसके पहले के वीडियो में हमने देखा था कि short term best investment options in India कौन से है। आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि best long term investment options in India कौन से है। आप अगर हमारे चैनल पे नए हो तो सबसे पहले आप सब्सक्राइब बटन को क्लिक करो और बेल आइकॉन को प्रेस करना मत भूलो। चलिए दोस्तों, तो आज का वीडियो हम स्टार्ट करेंगे कि best long term investment options in India कौन से है। जब भी कोई निवेशक इन्वेस्ट करना चाहता है, निवेश करना चाहता है, तो सबसे पहली बात वो लॉन्ग टर्म जा रहा है, उसने वो ध्यान में रखना है, वो लंबी रेस का घोड़ा है, ये उसने ध्यान में रखना है। इसलिए उसको एक चार चीज़ों की मालूमात, चार चीज़ें उसके ध्यान में होनी चाहिए, उसने वो अपने मन में, दिल में ठान लेनी चाहिए। वो चार चीज़ें कौन सी है? सबसे पहली चीज़, what to bye, उसको क्या लेना है, उसका चयन क्या है, उसका सिलेक्शन कौन सा होना चाहिए, क्योंकि वो लॉन्ग टर्म जा रहा है, वो उसने देखना चाहिए। दूसरी चीज, when to buy. Market में तो हर चीज लेने लायक होती है, लेकिन उसने खुद का फाइनेंशियल प्रोफाइल देखना चाहिए, उसका इन्वेस्टमेंट करने का कैपेसिटी, उसका बजट उसने देखना चाहिए, और तब जाके उसको ये पता होना चाहिए कि उसने कब लेना है। कोई चीज अगर बढ़ती है, कोई चीज अगर बढ़ के नीचे आई हुई है तो वो ले सकता है, लेकिन कोई चीज अगर उसके खुद ही खुद में बहुत गुनाहों से बड़ी है और वो उसको लेना चाहता है, तो आज का लेने का टाइम उसका गलत हो सकता है। इसलिए दूसरी चीज उसने ध्यान में रखना है, when to bye. तीसरी चीज, ये सबसे अहम होती है, उसे हम कहते हैं पेशेंस। अगर आपको कोई बड़ा पेड़ दिखता है तो बड़ा पेड़ आज के दिन में नहीं बना हुआ है, उसके शुरू के दिन में उसको बनने के लिए वो छोटा पौधा लेकर आज बड़ा पेड़ बना है, ये आपको देखना है। मतलब आप अगर लंबे समय के लिए निवेश इन्वेस्ट करना है आप करते हो, तो ये बात आपने ध्यान में रखना है कि आपको पेशेंस रखना है। कई सारे लोग ऐसा कहते हैं कि पेशेंस रखो, आप एक बार पैसे डाल दो और फिर उसको देखो मत। ऐसा नहीं होता है, आपको उसको बार बार देखना पड़ेगा, मार्केट के हिसाब से वो कैसा चल रहा है उसका रिव्यू आपको लेना पड़ेगा, और तब जाके आपका निवेश सही हो रहा है, आपको लंबे समय में वो सही रिटर्न देगा, ये आप देख सकते हो। चौथी बात आपको सबसे ध्यान में रखना है, वो बात है एक्सपेक्टेशंस। आप अगर ऐसा सोचोगे कि मैं अगर इन्वेस्टमेंट कर रहा हूं तो मुझे 30-40% से रिटर्न मिलना चाहिए, लेकिन दोस्तों वो भी आपको पॉसिबल है, लेकिन एक्सपेक्टेशन काफी ज्यादा होने से क्या होता है कि आपको आपके सिलेक्शन पे डाउट होने लगता है। अगर आपको एक्सपेक्टेशन आपने अपना रीजनेबल रखा है तो डेफिनेटली आपने जो चुनाव किया है, आपने जो सिलेक्शन किया है, उसके मुताबिक आपको मिलना ही मिलना है। आपको उसके लिए उसका रिस्क रिवार्ड रेशो देखना है। ये सभी चीजें लॉन्ग टर्म में बहुत अहम होती है, वो आपके ध्यान में होनी चाहिए। तो चलो वन बाय वन ऑप्शन हम देखेंगे किस ऑप्शंस में कितना risk होता है, किस ऑप्शन को आप आपके फाइनेंशियल प्रोफाइल से जोड़ सकते हो, हम उसको देखेंगे। दोस्तों, सबसे पहली चीज नंबर वन, डायरेक्ट इक्विटी जो स्टॉक में इन्वेस्ट करता है। बहुत सारे लोग, बहुत सारे निवेशक इंट्राडे में चलते हैं। इंट्राडे में उनको जितना नॉलेज होता है उस हिसाब से वो कमा भी लेते हैं और कुछ टाइम वो उसमें गवा भी देते हैं, क्योंकि ये जो असेट क्लास होता है बहुत वॉलाटाइल होता है। वो बात आपको ध्यान में रखना है। इसमें कोई गारंटेड रिटर्न्स की यहाँ पे आपको कोई गारंटी नहीं देगा। साथ ही साथ ये जो है पूरा स्टॉक में इन्वेस्ट होता है, इसलिए आपको सही टाइम एंट्री कब करनी है, उससे बाहर कब आना है, ये आपको देखना पड़ेगा। Considerable amount of your investment यहाँ पे जाने की, लॉस होने की चांसेस ज्यादा है। कभी-कभी तो पूरा के पूरा लॉस होने की चांसेस यहाँ पे होते हैं। आपको अगर इन्फ्लेशन को बीट करना है तो ये इक्विटी, डायरेक्ट इक्विटी आपको सही रास्ता दिखाएगा। लेकिन, लेकिन एक बात आपको ध्यान में रखनी होगी, वो बात कौन सी है? स्टॉप लॉस का जो दिया हुआ मेथड है वो आपको प्रॉपर यूज करना है। साथ ही साथ अगर आप डायरेक्ट इक्विटी में इन्वेस्ट कर रहे हो तो आपको सेक्टर का चॉइस करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आप उस कंपनी का पास्ट का कुछ रिजल्ट देख के उसको अगर सेलेक्ट करते हो या फिर आपका पैसा पूरा आप एक ही सेक्टर में लगाते हो तो हो सकता है आप लॉस में जाओगे, लेकिन उसका फ्यूचर क्या है। साथ ही साथ अलग-अलग सेक्टर्स में अगर आप डायरेक्ट इक्विटी में पैसा डालते हो तो आपको बेनिफिट मिलना ही मिलना है। दूसरी चीज number two, equity mutual funds. इसका भी सेबी के मुताबिक 65% इक्विटी में इन्वेस्टमेंट होता है, लेकिन ये म्यूचुअल फंड है, उसके लिए लॉन्ग टर्म चलना है और उसका जो रिजल्ट आएगा तो लॉन्ग टर्म में ही आएगा, ये यहाँ पे आपको मैं बताना चाहता हूँ। साथ ही साथ ये जो मैनेज होता है तो एक्टिवली मैनेज होता है और पैसिवली भी मैनेज होता है। तो एक्टिवली जो फंड मैनेज होते हैं उसके फंड मैनेजर बहुत अहम रोल यहाँ पे निभाते हैं। वो हमें देखना है, उसका एक्सपीरियंस हमें देखना है, उसका स्किल हमें देखना है। और दूसरी ओर इंडेक्स क्या है, निफ्टी क्या होगा, सेंसेक्स क्या होगा, उसका भी प्रिडिक्शन उस कंपनी के हिसाब से हमें लगाना है। साथ ही साथ मार्केट कैपिटलाइजेशन को देख के भी हम निवेश कर सकते हैं, इन्वेस्ट कर सकते हैं। जैसे कि कोई डोमेस्टिक कंपनीज में लगाता है तो कोई इंटरनेशनल कंपनीज में, जैसे गूगल है उसमें लगाता है, तो वो भी हमें देखना है। इसका सक्सेस डिपेंड होता है कि इन्वेस्टमेंट का लॉन्ग टर्म में क्या बिहेवियर है। अगर कई समय पर मार्केट नीचे आता है तो इन्वेस्टर हड़बड़ा जाता है, घबरा जाता है और निवेश की हुई रकम को निकालता है और लॉस में निकालता है। तो वहां पे अगर वो पेशेंस देगा तो डेफिनेटली उसका पैसा 15 से लेके 30% तक तो आएगा ही आएगा। ये बात आपको ध्यान में रखना है। Number three, Public provident fund PPF. As usual we all know that कि लॉन्ग टेन्योर इसका फिक्स होता है फिफ्टीन ईयर्स। तो आपको इसमें अगर गारंटेड रिटर्न मिलना है, अच्छा रिटर्न मिलना है, तो आपको आपका पैसा फिफ्टीन ईयर्स के लिए लॉक करना पड़ेगा। इसमें बेनिफिट क्या होगा, तो कंपाउंडिंग टैक्स फ्री इंटरेस्ट आपको मिलेगा और वो बहुत ही काफी ज्यादा होगा। सोवरेन गारंटी यहाँ पे दी जाती है क्योंकि इसमें जो risk होता है कम होता है और सेफ होता है ऑल टाइम्स के लिए। इसका रिव्यू गवर्नमेंट की ओर से लिया जाता है, क्वार्टरली लिया जाता है, वो आपको देखना है। नंबर फोर, रियल एस्टेट। ये तो इंडियंस के लिए बहुत ही अच्छी चीज़ है कि उन्हें लगता है कि अगर मेरे पास रियल एस्टेट है तो मैं सबसे अमीर हूँ या फिर मुझे अच्छा सा इनकम यहाँ पे मिलेगा। लेकिन एक बात आपको ध्यान में रखनी है, आपका खुद का घर आपके लिए रियल एस्टेट नहीं हो सकता है। कौन से तौर पर, तो इन्वेस्टमेंट के तौर पर मैं बोलना चाहता हूँ। तो जो आपकी सेकंड प्रॉपर्टी है वो आपके लिए इन्वेस्टमेंट हो सकती है, लेकिन उसके साथ भी उसका लोकेशन मैटर करेगा, क्योंकि अगर लोकेशन अच्छा है तो आपको रेंटल अच्छा मिलेगा और उसका कैपिटल एप्रिसिएशन भी आपको होगा। ये दो चीजें जिसमें हम कहेंगे रेंटल इनकम और कैपिटल एप्रिसिएशन अगर अच्छी होगी तो आपका रियल एस्टेट में किया हुआ इन्वेस्टमेंट ही अच्छा होगा। इसके साथ साथ ये आपको बात ध्यान रखनी है कि ये जो इन्वेस्टमेंट होती है वो हाईली इलिक्विड होती है, उसको आप कल बेच नहीं सकते, परसों नहीं बेच सकते, उसके लिए आपको रुकना पड़ता है। मार्केट कंडीशन और लेने वाले की कंडीशन उस पर डिपेंड करती है। उसमें कुछ अड़चने, प्रॉब्लम्स हो सकती है, जैसे कि रेगुलेटरी अप्रूवल्स कहेंगे हम उसको, वो भी चीजें इसमें मैटर करती है। उसके बाद number five, gold ETF investment. Investment through jewellery in India बहुत सारी होती है, लेकिन ज्वेलरी का जो ज्वेलरी मेकिंग का खर्चा होता है, मैंने आपको इसके पहले भी बताया था, सिक्स परसेंट से लेकर ट्वेंटी फाइव परसेंट तक हो सकता है, वो काफी ज्यादा है। और लॉन्ग टर्म में भी अगर आप देखोगे तो वो आपको बीट करना मुश्किल होता है। इसलिए गोल्ड का ऑप्शन आप इन्वेस्टमेंट के लिए चॉइस कर सकते हो, लेकिन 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 आपको गोल्ड कॉइन्स अगर कोई बैंक देती है तो वो आपको अच्छा मिलेगा। उसके साथ साथ पेपर गोल्ड ये जो है उससे अच्छा जो आपको मोर कॉस्ट एफिशिएंट होगा। It can be done through ETFs और सोवरेन गवर्नमेंट बॉन्ड्स। और another option to own paper gold, that is gold mutual funds भी आज के डेट में अवेलेबल है, और गोल्ड म्यूचुअल फंड में भी आप आपका इन्वेस्टमेंट करके अच्छा खासा रिटर्न पा सकते हो। दोस्तों ये पांच चीजें आपको मैंने इसलिए बताई क्योंकि ये लॉन्ग टर्म के लिए आपको बेनिफिट देगी ही देगी। आप अगर अपने खुद के फाइनेंशियल प्रोफ़ाइल को जांचे तो आपको पता चलेगा कि डेफिनेटली मुझे कौन सी रिस्क लेनी है, मुझे कौन सा ऑप्शन लेना है, लॉन्ग टर्म के लिए मुझे कौन सा ऑप्शन अच्छा रिटर्न देगा। लेकिन जो मैं शुरुआत में आपको बताया था कि चार पॉइंट जो आपको ध्यान में रखने हैं, पहला point what to buy, business का मॉडल कौन सा मैं ले रहा हूं, उसका प्रीवियस प्रॉफिट क्या है, उस, इसके साथ साथ उसका फ्यूचर लाइफ क्या होगा, उसके सेक्टर्स और उसके सेक्टर्स में का वो लीडर है या नहीं है। Number two, when to buy, उसका रिस्क एंड रिवार्ड रेशो आपको देखना है, तब जाके आज के डेट में वो कितना बड़ा है या कम हुआ है और आपको लेना या नहीं लेना है वो आपको देखना है। नंबर थ्री, पेशेंस, इसके सिवा तो आप लॉन्ग टर्म नहीं ही चल सकते हो। और नंबर फोर, एक्सपेक्टेशंस, आपको एक्सपेक्टेशन रीजनेबल रखनी होगी, क्योंकि मैंने पेड़ का आपको एग्जाम्पल दिया था, अगर आज के डेट में कोई बड़ा पेड़ बना है तो उसका छोटा पौधा ही उसको बड़ा बनाता है, ये आपको ध्यान रखना है, कंसिस्टेंटली इसमें आपको चलना है। इसके सिवा आपके कुछ क्वेश्चंस होंगे, आपके कुछ क्यूरीज होंगे, तो आप हमें हमारे व्हाट्सएप नंबर पे भेजकर पूछ सकते हो, डिस्कस कर सकते हो। दोस्तों, आपको अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो आप लाइक करना ना भूले और इस तरह के आने वाले वीडियो आपको देखना है तो आप सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके बेल आइकन को प्रेस करो। तब तक के लिए धन्यवाद।